संतजन इस मृत्युलोक में धुरधाम के वासी व इलाही स्वरूप होते हैं तथा रूहों के उद्धार के लिए इस मृत्युलोक में अवतार धारण करते हैं। वो अपनी ओजस्वी वाणी तथा पावन सानिध्य के प्रताप से दुष्प्रवृत्ति के लोगों को भी धर्मनिष्ठ व भक्त बना देते हैं। उनका समस्त जीवन परमार्थ पर ही आधारित होता है। रूहानियत के इसी सफर में जिनका हर पल इंसानियत की रक्षा के लिए बीता, जिन्होंने लाखों लोगों के जीवन को खुशियों से महकाया, जिन्होंने धर्म जात का भेदभाव मिटाकर Hindu, Muslim, Sikh, ईसाई सभी को एक जगह बिठाया, वो हैं सर्वधर्म संगम के प्रतीक Dera Sacha Sauda की दूसरी पातशाही सच्चे मुर्शिद Shah Satnam Ji Maharaj. Shah Satnam Ji Maharaj के आदरणीय पिताजी का नाम पूजनीय सरदार वरयाम सिंह सिद्धू तथा माताजी का नाम आस कौर जी था, जो कि गांव श्री जलाल आणा साहिब, तहसील डबवाली, जिला sirsa, हरियाणा में रहते थे। परमात्मा की असीम कृपा एवं शुभ आशीर्वाद से पूजनीय माता पिता को लगभग अठारह वर्षों के लंबे इंतजार के बाद पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस को घर के आंगन में रब्बी जोत के रूप में नूर जलाल छा गया। पूजनीय माता जी ने बचपन में आपका नाम सरदार हरबंस सिंह रखा। कहते हैं ना कि पूत के पांव पालने में ही नजर आने लगते हैं, तो इंसानियत के इस महापुरुष ने बाल्यकाल में ऐसे कई कार्य किए जो उन्हें दूसरों से अलग करते थे, जैसे कि गरीब परिवार के बेटियों की शादी में मदद करना, गांव के लोगों के लिए रोजगार का सहारा बनाना, धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना व गांव के खूंखार झोटे का आप जी की बात मानते हुए चलते फिरते खेतों में चारा खाना।
एक झोटा था और वो खेतों में हरा चारा खाता। वो परम पिताजी के जो खेत थे जलालना साहब में, हरियाणा में, वहीं जाके खाना खाता।
और कहीं खाना ना खाता। तो नौकर चाकरों ने बताया माता जी को कि भाई ऐसे ऐसे एक झोटा है, खाना खाता है वो आके। तो माता जी ने परम पिताजी को कहा कि हरवंश ऐसे ऐसे झोटा जाता है और वो खाना अपने ही खाता है सारा टाइम, आप निगाह रखो। कहते ठीक है जी। उस दिन दस पंद्रह दिन गुजर गए। माता जी ने पूछा नौकरों से कि भाई अब तो वो नहीं खाता। तो नौकर हंस पड़े, कहने लगे आप हंस क्यों रहे हो? कहते जी ये आपके बेटा जो है ये जाता है और उसको हटाने की बजाय ये कहते खा ले मस्ता खा ले, तेरे कर्मों का है। ये हटाता नहीं है बल्कि ये तो देखता रहता है। माता जी ने बुलाया कि भाई ये क्या करते हो? कहता जी अब हटा देते हैं अगर आप कहते हो। परम पिताजी खेतों में गए तो वो झोटा वहां खाना खा ही रहा था, हरा चारा चर रहा था। उसको थापी दे के कहने लगे भगता घर में शिकायत होगी यार, तू ऐसे किया कर, हर जगह से हिस्से के अनुसार खा लिया कर। और गांव वाले बताते हैं उस दिन से लेके उस झोटे ने एक जगह खड़ के कभी चारा नहीं खाया। इस खेत में से मुंह मारा, उस खेत में से मुंह मारा, आगे चल गया, चलते चलते ही खाता रहा जब तक वो झोटा मरा नहीं।
प्रभु भक्ति में लीन परमात्मा के मिलन की चाह में परम पिताजी एक दिन अपनी माताजी के साथ बेपरवाह मस्ताना जी महाराज के सत्संग में गए और साईं जी के दिव्य स्वरूप के दर्शन कर ऐसी असीम शांति का एहसास हुआ कि जैसे आप जी का लंबे समय से खोया हुआ बहुमूल्य खजाना प्राप्त हो गया हो। बेपरवाह शाह मस्ताना जी महाराज की साधारण वेशभूषा, अलौकिक नूरानी चेहरा तथा साधारण मिलीजुली भाषा में घुली जादुई मिठास से आप जी बहुत प्रभावित हुए और साईं मस्ताना जी महाराज को अपना सतगुरु प्रभु परमात्मा मान लिया। दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में बेपरवाह शाह मस्ताना जी महाराज सत्संग करने के लिए गांव गदराना में पधारे हुए थे और परम पिताजी भी उसी गांव में अपने किसी रिश्तेदार के पास आए हुए थे। साईं जी सुबह के समय जब खेतों की ओर टहल रहे थे तो एक पद चिन्ह को देखकर वहां रुक गए और अपनी डंगोरी से गोल चक्कर लगाकर साथ चल रहे सेवादारों को फरमाया, देखो भाई, ये रब की पैड़ है, देखो, खूब गौर से देखो, इधर से रब गया है।
पर उस समय फकीर की उस रमज को कोई समझ नहीं पाया। आखिरकार वो घड़ी भी आ गई जब घुक्कियां वाली आश्रम में चौदह मार्च उन्नीस सौ चौवन को बेपरवाह Shah Mastana Ji Maharaj ने अपने पास बिठाकर बहुमूल्य नाम की दात आप जी को बख्शीश की। समय बीतता गया। एक दिन साईं जी ने अपनी मौज में आकर आप जी के पास सेवादार के हाथ संदेश भेजा कि हरबंस सिंह अपना मकान तोड़कर घर का सारा सामान डेरे में लेकर आ जाए। जैसे ही अपने सतगुरु प्यारे का फरमान प्राप्त हुआ, आप जी ने बिना देरी किए तत्काल ही अपने हाथों से अपना मकान तोड़ना शुरू कर दिया और घर का सारा सामान ट्रकों और ट्रॉलियों में भरकर Dera Sacha Sauda sirsa में ले आए। अभी और भी परीक्षा बाकी थी। डेरे के प्रांगण में सामान के ढेर को देखकर साईं जी ने नए चोज दिखाते हुए आपको सारा सामान डेरे से बाहर रखने का हुक्म फरमाया और खुद रखवाली करने की बात कही। अपने गुरु के आदेश पर परम पिताजी सारी रात परिवार सहित जनवरी की ठंड में बाहर सामान की रखवाली करते रहे। सुबह मस्ताना जी महाराज ने आप जी को बुलाने के लिए कहा तो सेवादार कहने लगे कि वो तो आपके हुक्मानुसार बाहर सामान की संभाल कर रहे हैं। फिर मस्ताना जी ने बड़े ही प्रेम पूर्वक आप जी को अपने पास बुलाया और घर का सारा सामान आप जी के हाथों साध संगत में बंटवा दिया। दुनिया को गुरु शिष्य के रिश्ते को समझाने के लिए मस्ताना जी महाराज ने ऐसे ऐसे अनेकों खेल रचे और परम पिताजी ने अपने गुरु के आदेश पर अपना सब कुछ न्योछावर कर गुरु शिष्य के प्रेम की एक नई मिसाल कायम कर दी। अट्ठाईस फरवरी सन उन्नीस सौ साठ को बेपरवाह मस्ताना जी महाराज ने परम पिताजी को Dera Sacha Sauda का उत्तराधिकारी घोषित कर स्पष्ट किया कि आज से हमने श्री जलाल आणा साहिब वाले सरदार हरबंस सिंह को सतनाम बना दिया है और दो जहां की दौलत इनकी झोली में डालकर आत्मा से परमात्मा कर दिया है।
गुरगद्दी पर विराजमान होने के बाद परमपिता Shah Satnam Ji Maharaj ने अपने गुरु के हुक्मानुसार हर जात धर्म मजहब से ऊपर उठकर Hindu, Muslim, Sikh, ईसाई को एक साथ बिठाकर इंसानियत का सच्चा ज्ञान करवाया। परम पिताजी ने लगभग बाईस सौ पचास गांवों व शहरों में दिन रात सत्संग कर लोगों को झूठे रीति रिवाजों, जात पात, छुआछूत, दहेज प्रथा, भ्रांतियों और अंधविश्वास को दूर कर बारह लाख से अधिक लोगों को अंदर वाले सच्चे मालिक से मिलने का रास्ता बताया और लोगों को जागरूक कर एक महान समाज सुधारक की भूमिका निभाई।
तो संतां का कथन है, ਲੱਖ ਚੌਰਾਸੀ ਭਰਮਦਿਆਂ ਇਹ ਦੁਰਲਭ ਜਨਮ ਪਾਇਓ। ਦੁਰਲਭ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਨਮ ਦੁਰਲਭ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੱਖ ਚੌਰਾਸੀ ਭਰਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਿਲਿਆ, ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਸੌਖਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਲੱਖ ਚੌਰਾਸੀ ਭਰਮਦਿਆਂ ਦੁਰਲਭ ਜਨਮ ਪਾਇਓ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਸੰਭਾਲ ਤੂੰ ਸੋ ਦਿਨ ਨੇੜੇ ਆਇਓ। ਜਿਸ ਚੌਰਾਸੀ ਚੱਕਰ ਤੋਂ ਉਹ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਦਿਨ ਫਿਰ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਵਕਤ ਦੀ ਨਾ ਸੰਭਾਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਜਾਏਗਾ ਭਾਈ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੀ ਆਯੂ ਘਟਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜੀਵ ਜਨਮਾਂ ਦੇ ਚੱਕਰ ਚੌਰਾਸੀ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
परम पिताजी ने सत्संगों के माध्यम से लोगों का नशा व बुराइयां छुड़वाईं, जिसकी बदौलत आज लाखों लोग समाज में सम्मानपूर्वक जिंदगी जी रहे हैं। अपने सत्संगों के माध्यम से आप जी ने लोगों को रिश्तों के प्रति वफादार रहना सिखाया और सभी को निस्वार्थ प्रेम का पाठ पढ़ाया। आप जी ने लोगों के दिलों में प्यार की ऐसी अलख जगाई कि आज भी लोग सच्चे सौदे के मुरीद को प्रेमी कहकर संबोधित करते हैं।
इस खुदगर्जी के दौर में सत्संगियों की दुनिया एक अलग दुनिया लगती है। वो लोग जब आते हैं इनके संपर्क में तो वो देख के हैरान हो जाते हैं, इतने सीधे साधे और इतने सच्चे लोग भी हैं इस दुनिया में। तो फिर इसका कारण जब ढूंढा जाता है तो एक ही नाम आता है, शाह सतनाम शाह मस्तान, उनका रहमो करम।
आप जी ने एक आदर्श विवाह प्रणाली भी स्थापित की, जिसमें प्रत्येक सत्संगी दहेज के रूप में कुछ भी मांग ना करे, परंतु मां बाप अपनी इच्छा से अपनी लड़की को कुछ भी देना चाहें तो इसे दहेज नहीं माना जाएगा। आश्रम निर्माण की बात करें तो उत्तर प्रदेश के दूर दराज के क्षेत्रों की साध संगत की सुविधा को ध्यान में रखते हुए परम पिताजी ने उन्नीस सौ अस्सी में शाह सतनाम जी आश्रम बरनावा, जिला बागपत, उत्तर प्रदेश का निर्माण करवाया।
परमपिता जी ने सेवा कार्य के दौरान मिस्त्री भाइयों को दिशा निर्देश देकर आश्रम में चीनी मिट्टी की टुकड़ियों व बेकार कांच के टुकड़ों द्वारा बहुत ही कम खर्चे पर सुंदर चित्रकारी करवाकर आश्रम की सुंदरता को चार चांद लगा दिए। परम पिताजी अक्सर ही साध संगत व सेवादारों को खुशियां लुटाने के लिए कबड्डी आदि ग्रामीण खेल के प्रेम मुकाबले करवाते। छोटे बच्चों की भी कुश्तियां करवाकर संगत को खूब हंसाते।
घरे आ गया आउण सर के अज आटे दी बोरी, आटे दी बोरी आ गई, चौलां दी बोरी, कहंदा मैं गुआंढी दो जा कर, अज घ्यो दा पीपा गुआंढी दो जा कर। उन्हें आख्या साले बड़ा नूना खराब, एक मैं दुद्ध वास्ते गुआंढी दो आ गया, उन्हें बड़ा सड़िया, जो भगती मैं करी देवता मैं रजाया, ये मुफ्त मैथों आउंदा दुख, जे बराबर दा तां भी मैं बर्दाश्त करदा, चलो मेरे वर्ग मैं दुगना ठुक सकदा। हाँ घबरा गया अगला तक महसूस ना होया। किसी नूं पुछया इल्लती बंदे बदमाश बाले बाले, अगे यार मैं भगती करी देवता कोल जाया ते आह कहानी बनी, मैनू बड़ा मुश्किल, मैनू इक चों दो आ जाने, तो जुगत मैं दसना भाई कर लेगा, जुगत वाले बड़े दसण वाले तुझी बुझा दसा के दस दे। आखे ऐ करी तू आके ये मालका मेरे बाहर के खूह लग जे, तेरे गुआंढी दे दो बन जाणगे, ता आखिरी मेरी कट्ठ अख फुट जे दो फुट जाणगे, अपनी टिकट मन नहीं नहीं होए वही कम करा मां दे पुत्त ने। एक एक मालका मेरे बाहर के खूह जे दो फुट गए, अगे मेरी अख फुट जे दो फुट गए, उन्होंने देख के मारता पर आप सबर नहीं आया।
परम पिताजी ने अपने जीवन काल में आध्यात्मिकता से संबंधित अनेक ग्रंथों और भजनों की रचना की। आप जी ने हिंदी व पंजाबी भाषा में सतलोक का संदेश, पारस दी वट्टी और कर अमलतर भवजल में सोलह सौ से अधिक भजनों व कव्वालियों की रचना की। साथ ही पवित्र आध्यात्मिक ग्रंथों में बंदे से रब व सचखंड की सड़क की भी रचना की। इन पवित्र ग्रंथों की भाषा इतनी सरल है कि कम पढ़ा लिखा व्यक्ति भी सहजता से उक्त ग्रंथों का अध्ययन कर सकता है। परम पिताजी द्वारा दिए गए गुरु मंत्र का जाप करके व सतगुरु के वचनों पर अमल कमाते हुए लोगों के कैंसर जैसे लाइलाज रोग भी ठीक हुए, मुर्दे में जान डालने वाले करिश्मे भी हुए। कोई यकीन करे या ना करे, पर जिस तन लागे सो तन जाने। जिनके साथ ऐसा हुआ है उन्हें कौन झुठला सकता है।
मैं दारा खान सन ऑफ श्री रहमतुल्ला राजपुरा। जब मैंने नाम लिया परमपिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज की दया मेहर से मेरे को उसी समय चार दिन के बाद सरकारी नौकरी भी मिल गई। तो मेरी ड्यूटी जो लगी थी वो मिक्साल पे लगी। तो मैं उसको ठीक कराने के लिए गया वर्कशॉप में, और उसके बीच में ड्रम जो है, उसके घूमने वाला ड्रम होता है, उसके बीच में तो बीच में बढ़ के उसके बीच में से कुछ खोलना था। मैं साथ में एक लीटर डीजल भी ले गया। उसमें जब मैं गया तो उत्थे अंदर नट खोलण लग्या तो वो नट मेरे तो ना खुले, तो वो वैल्डिंग नाल ਵੱਢਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਹੀ ਸੀਗਾ, ਤੇਲ ਗੇਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਸ 'ਤੇ। ਜਦ ਮਿਸਤਰੀ ਵੈਲਡਿੰਗ ਨਾਲ ਵੱਢਣ ਲੱਗਿਆ, ਅੰਦਰ ਅੱਗ ਇਤਨੀ ਵੱਧ ਗਈ, ਸੇਕ ਪੈਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੂੰਆਂ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਿਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਚਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਪਰਮਪਿਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਵੀ ਹੇ ਮਾਲਕ, ਆਪ ਬਚਾ ਸਕਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਬਚਾਓ, ਨਹੀਂ ਵਰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਥੇ। ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਉਸੇ ਪਲ ਪਰਮਪਿਤਾ ਜੀ ਦੁੱਧ ਵਾਲੇ ਡਰੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ, ਡਰੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਪਾਓ ਫਟਾਫਟ। ਪਰਮਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਡਰੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਉਹ ਸਾਰਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਗਿਰਿਆ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਐਸੀ ਆਫਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਚਾਇਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਸੁਆਹ ਵੀ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਸੀਗੀ। ਲੋਕ ਸੋਚਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਮੱਚ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਵੀ ਉਹ ਤਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ। ਪਰ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਪਬਲਿਕ ਬਾਹਰ ਇਕੱਠੀ ਹੋਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਭਾਈ ਤੇਰਾ ਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਪਿਤਾ ਜੀ ਦਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਕਰੋੜਾਂ ਕਰੋੜਾਂ ਵਾਰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਕਿ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਚਾਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਰਾ।
मेरा नाम अब्दुल रहमान है जी, और मैंने शहंशाह मस्ताना जी से नाम लिया था। दिल में मेरे ख्याल थी, कशिश थी बहुत ज़्यादा, भाई मैं डेरे जाऊं, और मेरे पास पैसे नहीं थे। तो फिर मैं सो गया इतने अफसोस करके, भाई पैसे नहीं है मेरे पास, तो मैं डेरे जाऊं तो कैसे जाऊं। फिर जी एकदम मेरे को और दर्शन हुए। दर्शन हुआ तो लंबे कद के थे, हाथ में उनका लाठी थी और बहुत बड़े बड़े केस थे। और उन्होंने एकदम मेरे को इतना प्रकाश दिखा जी कि मेरे से वो रोशनी सहन नहीं हुई गई, और नूरू नूर चेहरा था उनका। फिर मैं सोचा जी भाई मैं अब क्या करूं, तो उन्होंने जी पैसे मेरे सिराने के नीचे पैसे रख दिए और हुक्म कराया, बेटा सवेरे डेरे तू आ जाना संगत के साथ में। डेरे में आया प्रेमियों के साथ में, तो आके देखा तो Shah Satnam Ji Maharaj गद्दी पे बैठे थे। मैं आके देखा तो उनको मैं देखा भाई इनके सिर पे परना है लाल रंग का और इनके केस नहीं है। तो मैं ऐसे बैठा था इतनी सोच के भाई है तो वो ही।
तो फिर एकदम जी मेरे बैठे बैठे वहाँ की वहीं और Shah Satnam Ji Maharaj एकदम मेरे को दिखाया जी नज़ारा के केस उनके थे जो नीचे एडियों के अड़ रहे थे, और वो का वही रूप धारिया जी और मेरे को दर्शन दिया जी। वहाँ मेरे दिल की संख्या सारी दूर होके और मैं फिर उनको जी माथा टेका और सलाम किया।
संत मत की परंपरा के अनुसार संत सतगुरु अपना नश्वर शरीर त्यागने से पहले ही अपने उत्तराधिकारी को अपनी दया मेहर के द्वारा तैयार कर लेते हैं तथा समय आने पर सभी को अवगत भी करा देते हैं। परंतु इस संबंध में प्रचलित सभी परंपराओं से हटकर पूज्य परमपिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज ने अपने भावी उत्तराधिकारी को न केवल साध संगत के समक्ष उजागर किया, अपितु समस्त कार्यभार भी सौंप दिया। बेपरवाह शाह मस्ताना जी महाराज के वचनानुसार कि हम तीसरी बॉडी में फिर आएंगे, सब कुछ पहले से ही स्पष्ट कर दिया था। परमपिता जी को भी इस बारे में पहले से ही सब ज्ञात था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को जब परमपिता जी सुबह की मजलिस के लिए तेरावास से बाहर आए तो सेवादारों को हुक्म फरमाया कि आज स्टेज का मुंह पश्चिम की दिशा में करो, क्योंकि बेपरवाह मस्ताना जी ने जिस तीसरी बॉडी के लिए वचन किए थे उस ताकत ने आज इस दिशा में जन्म लिया है। सेवादारों ने इन वचनों के बारे में जिज्ञासा प्रकट की और शहंशाह जी से इस रहस्य को उजागर करने की अरदास की। तो परम पिताजी ने फरमाया कि बेटा, समय आने पर हम स्वयं ही प्रकट करेंगे। समय बीतता गया और एक दिन परम पिताजी ने सेवादारों को फरमाया कि गद्दी नशीनी के लिए हमने श्री गुरुसर मोडिया वाले काके यानी संत गुरमीत Ram Rahim सिंह जी इंसा का चयन किया है। तब सेवादारों की जिज्ञासा शांत हुई। शाह सतनाम जी दाता ने तेईस सितंबर उन्नीस सौ नब्बे को रूहानियत की अनुपम दौलत अपने मीत संत डॉक्टर गुरमीत Ram Rahim सिंह जी इंसा की झोली में डालकर सारे जहां की झोली भरने की बख्शीश दे दी। लाखों संगत की मौजूदगी में हजूर पिताजी को गुरगद्दी पर अपने साथ बिठा परम पिताजी ने वचन किए, हम थे, हम हैं और हम ही रहेंगे। किसी ने किसी प्रकार की चिंता नहीं करनी है और हमारे वचनों में सभी ने फूल चढ़ाने हैं।
परम पिताजी को तो कण कण की खबर थी। आज, कल और परसों ही नहीं, बरसों बरस पर उनकी नजर थी। डेरा सच्चा।
और इधर हुजूर का बच्चों को अपना पावन प्यार लुटाकर प्रेम निशानियां देना, सब कुछ तो वही है। मनुष्य के साथ साथ पशुओं से प्यार उनको भी था और पशुओं को इनका भी भरपूर दुलार मिलता है। ये चाय की चुस्की का अंदाज भी हूबहू वैसा ही है जैसा परम पिताजी का था। सच लगता है ना कि न कुछ बदला है न बदलेगा। और ये देखिए, संगत को सत्संग की सौगात देने के बाद विदा लेने का ये रूहानी नजारा। नजरें हो तो देख लो, आज भी वही नजारा बरकरार है और बरसों बाद एक ही रूप, एक ही स्वरूप, एक ही अंदाज। इसे क्या कहेंगे आप? दया, रहमत, आशीर्वाद, खुद खुदा का दीदार। और जब सोहने मुखड़े पर चश्मा लगा हो तो फिर कहना ही क्या। जैसे परम पिताजी बैठते थे, चलते थे, घूमते थे और संगत को आशीर्वाद दाद देते थे, हुजूर पिताजी का अंदाज भी जस का तस वही है। परम पिताजी का ग्रामीण खेलों को खिलाना और हुजूर का भी ग्रामीण खेलों को बढ़ावा देना और नए नए खेल जैसे रुमाल छू, गुल स्टिक आदि को ईजाद करना, दोनों में एक जैसी समानता, कुछ तो बात है। ये बारीकी से परम पिताजी का चीजों का निरीक्षण करना और हुजूर का भी वैसे ही देखना, कुछ भी तो फर्क नहीं। ये परम पिताजी का बाग में कीनू के फल को अपने कर कमलों से तोड़।
ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਹਾਣੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਬਸ ਠੀਕ ਆ, ਹੋਰ ਪਿਆਰ ਜੀਏ ਬਸ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ। ਹੈ ਹੋਰ ਕੁਝ ਖੜੀਏ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜਾਊਗੀ ਹੋਊਗੀ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਕਹਿਤਾ ਸਭ ਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਭਾਈ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਲਕ ਲਿਆਉਂਦਾ ਰਹੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਮਿਲੇ ਕਰਾਉਂਦਾ ਰਹੇ, ਘਰ ਦੇ ਕੰਮਕਾਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੋ। ਹੈ ਸਾਥ ਪਰਮਾਰਥ ਦਾ ਵੀ ਨਮੂਨਾ ਨਾਲ ਚਲਾਈ ਜਾਓ। ਹੈ।
समय बीता, गुरु गद्दी पर हुजूर पिताजी विराजमान हुए। संगत की तड़प पहले से ज्यादा बढ़ी, रूहानियत की प्यास और बढ़ गई, मतवालों की भीड़ और बढ़ गई, दर्शन को आंखें और ज्यादा तरसने लगीं, मुर्शिद दीदार को हुजूम और उमड़ने लगा। वही नजारा एक बार फिर सामने था, वही तेरा वास, वही खिड़की, वही रूप एक बार फिर संगत को निहाल कर रहा था, खुशियां लुटा रहा था, नजरों से रहमत बरसा रहा था। तर गई आंखें, बुझ गई प्यास, फिर वही खूबसूरत अंदाज एक नए रूप में एक बार फिर सामने था। सच, वो दाता था, दाता है और दाता ही रहेगा। संतों को आने वाले समय के बारे में सब कुछ पहले से ही ज्ञात होता है। पूज्य संत Shah Mastana Ji Maharaj ने अनेकों वचन संगत को फरमाए। जब वो तीसरी बॉडी आएगी, लाखों गुणा संगत होगी। संगत इतनी होगी कि दर्शन होने मुश्किल हो जाएंगे और वे हाथी पर चढ़कर दर्शन देंगे। शाही लंगर चलेगा और जितना अब दाला बनता है उतना तो दाले में नमक डला करेगा। दिन रात लंगर चलेगा, लाखों करोड़ों लोग एक साथ बैठकर लंगर खाया करेंगे।
Shah Mastana Ji Maharaj ने ऊंचे ऊंचे टीलों की ओर इशारा करते हुए फिर फरमाया कि यहां संगत इतनी आएगी कि संभाले नहीं संभलेगी, उठने बैठने के लिए जगह नहीं मिलेगी। संगत इतनी होगी कि थाली फेंकेंगे तो नीचे नहीं गिरेगी और संगत के सिरों पर ही रह जाएगी। कई कई घंटे तक ट्रैफिक जाम हो जाया करेगा और दुनिया के कोने कोने में धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा नारा गूंजेगा और वह ताकत दूर दूर तक जाकर लोगों को मालिक का नाम जपाएगी। पूज्य सतगुरु Shah Mastana Ji Maharaj व परमपिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज द्वारा प्रवाहित ये पावन धारा एक विशुद्ध आध्यात्मिकता का अनूठा संगम है, जिसमें आज संसार के कोने कोने से आकर लोग गोते लगा रहे हैं। Dera Sacha Sauda के रूप में एक महान सर्वधर्म संगम संस्था स्थापित कर पूज्य सतगुरु जी ने रूहों को मालिक से मिलवाने का बीड़ा उठाया तथा इंसानियत का संदेश जन जन तक पहुंचाया। आज भी संत गुरमीत Ram Rahim सिंह जी इंसा के रूप में परम संत Shah Mastana Ji Maharaj व परम पिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज खुद कार्य कर रहे हैं।
Shah Satnam Ji कहें, शाह मस्तान जी कहें, क्या कहें, क्योंकि उन्होंने तो वचन ही कर दिए, हम थे हम हैं हम ही रहेंगे। जिसने इस लाइन को पकड़ लिया, मन या मनमते तो क्या, काल भी बाल बांका नहीं करता, बस वचनों पे रहो।
Dera Sacha Sauda के इन मालिक स्वरूप गुरुओं को हमारा कोटि कोटि नमन है। उन्हीं की पाक पवित्र शिक्षाओं को ग्रहण करते हुए आज विश्व के कोने कोने में करोड़ों की तादाद में साध संगत इंसानियत के पाक पवित्र जज्बे को मानवता भलाई के अनेकों कार्य करके बुलंद कर रही है।